नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल कुमार और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Rahul exam rays. दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए जीके के महत्वपूर्ण एक हज़ार प्रश्नोत्तर सीरीज़ की सत्तरवीं वीडियो लेकर आया हूँ, जो कि आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और साइड में दिख रहे बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सके। तो दोस्तों, ये क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, तो मैं चाहूँगा कि आप लोग इन क्वेश्चनों के नोट्स प्रॉपर बनाते रहें। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चंस की ओर, देखते हैं आज पहला क्वेश्चन क्या है। भारत में गन्ने का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? तो बताइए दोस्तों, भारत में गन्ने का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? तो किस राज्य में होता है दोस्तों? उत्तर प्रदेश में। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नासिक किस नदी के किनारे स्थित है? तो, तो बताइए दोस्तों, नासिक किस नदी के किनारे स्थित है? गोदावरी। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन के दोस्तों। राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है? तो बताइए दोस्तों, राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है? तो कौन दिलाता है दोस्तों? सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। जापान की मुद्रा क्या है? तो बताइए दोस्तों, जापान की मुद्रा क्या है? येन। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। इंडियन मिलिट्री अकादमी कहाँ स्थित है? तो बताइए दोस्तों, जो इंडियन मिलिट्री एकेडमी है वो कहाँ स्थित है? देहरादून में। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन के दोस्तों। माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? तो बताइए दोस्तों, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? कौन थी दोस्तों? बछेंद्री पाल। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। संसद का उच्च सदन कौन सा होता है? तो बताइए दोस्तों, संसद का उच्च सदन कौन सा होता है? तो कौन सा होता है दोस्तों? राज्यसभा। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। पंचतंत्र के लेखक कौन है? तो बताइए दोस्तों, पंचतंत्र के लेखक कौन है? तो कौन है दोस्तों? विष्णु शर्मा। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। सन उन्नीस सौ चौवन में हुआ भारत चीन समझौता किस नाम से जाना जाता है? तो बताइए दोस्तों, सन उन्नीस सौ चौवन में हुआ भारत चीन समझौता किस नाम से जाना जाता है? तो किससे दोस्तों? पंचशील समझौता। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
सन 2010 में फुटबॉल मैच किस देश ने जीता था? तो बताइए दोस्तों, सन 2010 में फुटबॉल मैच किस देश ने जीता था? स्पेन ने। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। राष्ट्रीय रक्षा अकादमी कहाँ स्थित है? तो बताइए दोस्तों, नेशनल डिफेंस एकेडमी कहाँ स्थित है? तो कहाँ स्थित है दोस्तों? खड़कवासला में। और खड़कवासला कहाँ है? पुणे, पुणे में। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। भारत में पहली बार जनगणना कब हुई थी? तो बताइए फ्रेंड्स, भारत में पहली बार जनगणना कब हुई थी? तो कब हुई थी दोस्तों? अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। डबल फॉल्ट शब्द किस खेल में प्रयोग किया जाता है? तो बताइए दोस्तों, डबल फॉल्ट शब्द जो होता है किस खेल में प्रयोग किया जाता है? तो किसमें दोस्तों? टेनिस में। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। भारतीय थल सेना के पहले भारतीय सेना अध्यक्ष कौन थे? तो बताइए फ्रेंड्स, भारतीय थल सेना के पहले भारतीय सेना अध्यक्ष कौन थे? तो कौन थे दोस्तों? जनरल के एम करियप्पा। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। दोस्तों अगर आप लोग क्वेश्चंस के आंसर कमेंट बॉक्स में लिखेंगे तो आप लोग को आंसर लंबे समय तक के लिए याद रहेगा, इसलिए मैं चाहूँगा कि आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में देते रहें। तो अगला क्वेश्चन है, लाई हरोबा किस राज्य का लोक नृत्य है? तो बताइए दोस्तों, जो लाई हरोबा होता है वो किस राज्य का लोक नृत्य है? तो किसका दोस्तों? मणिपुर का। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। भारत में किस राज्य में रबड़ का सबसे अधिक उत्पादन होता है? तो बताइए दोस्तों, भारत में किस राज्य में रबड़ का सबसे अधिक उत्पादन होता है? तो किसका दोस्तों, किस राज्य में होता है? केरल में। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। कोलकाता किस नदी के किनारे स्थित है? तो बताइए दोस्तों, कोलकाता किस नदी के किनारे स्थित है? तो कहाँ स्थित है दोस्तों, किस नदी के किनारे स्थित है? हुगली नदी। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। पौधे में जीवन है यह किस भारतीय वैज्ञानिक ने बताया था? तो बताइए दोस्तों, पौधे में जीवन है यह किस भारतीय वैज्ञानिक ने बताया था? तो कौन थे वे दोस्तों? जगदीश चंद्र बसु। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
महात्मा गांधी द्वारा साबरमती आश्रम कहाँ स्थित किया गया है? तो बताएं दोस्तों, महात्मा गांधी द्वारा साबरमती आश्रम कहाँ स्थाप-, स्थित किया, स्थापित किया गया है? तो कहाँ दोस्तों? अहमदाबाद में। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, जो कि आपका कल का सरप्राइज क्वेश्चन था, जिसको मैंने आज के वीडियो में इंक्लूड कर रखा है। तो बताइए दोस्तों, रामायण किसने लिखी थी? तो किसने लिखी थी दोस्तों? महर्षि वाल्मीकि जी ने। चलिए चलते हैं क्वेश्चंस की ओर अगले, जो कि आज का आप लोग का सरप्राइज क्वेश्चन है। इसका आंसर मुझे को-, comment बॉक्स में दे देना आप। तो क्या है क्वेश्चन, मनुष्य के शरीर में कितने गुणसूत्र होते हैं? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर मुझे comment बॉक्स में बता देना आप लोग। तो दोस्तों ये थे आज के आपके 20 महत्वपूर्ण क्वेश्चंस, जो कि आप लोग के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आशा करता हूँ दोस्तों आज की वीडियो आप लोग को पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और एक प्यार से comment करके मुझे ज़रूर बताना कि वीडियो कैसी लगी। तब तक दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए महत्वपूर्ण क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, वंदे मातरम।